करेंगे Nifty के बारे में डिस्क्लेमर दे दूँ, मैं रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, तो जो भी चीज़ आप बाय सेल जो भी आपको करना है आप आपके एडवाइज़र को कंसल्ट करके ही कीजिएगा। बात करें Nifty की, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर सकते हैं। Nifty की अगर हम बात करें तो कल जैसा हमने डिस्कस किया था, ये जो लो है, जो लो मंडे के दिन लगा 18,110, ये ब्रेक नहीं होना चाहिए at any cost and expiry most probably अगर यहाँ पर बियर्स को ट्रैप किया गया है तो मोस्ट प्रोबेबली आपकी जो एक्सपायरी होनी चाहिए वो 18,150 एंड अबाव होनी चाहिए, उसके नीचे नहीं होनी चाहिए। उसके लिए कल हमने एक ट्रेड भी शेयर किया था, ट्रेड शेयर किया था कि आप Nifty का 150, 100, 18,050, 18,000 ये वाले जो पुट ऑप्शन हैं इनको आप शॉर्ट कर सकते हो। आज जिन्होंने भी शॉर्ट किया अच्छे खासे प्रॉफिट के अंदर होंगे, अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न हो रहा है। कल से जिन्होंने करके रखा है वो अब स्ट्रिक्टली उसको ट्रेल कर लीजिए, अब उसको स्ट्रिक्टली आप ट्रेल कर लीजिए। अब उसको एग्जिट कब करेंगे, एग्जिट करेंगे या तो हमारा एसएल हिट होगा जो कि एट कॉस्ट ही होगा अगर एसएल हिट भी होगा तो, वरना इसको हम ट्रेल करते जाएंगे थर्सडे के लिए। फ्रेश ट्रेड ऑप्शन बाइंग के लिए काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि आपने ऑप्शन बाइंग के लिए नहीं बताया, तो देखिए ऑप्शन बाइंग के लिए यहाँ पर कोई ट्रेड बन ही नहीं रहा है। अब जिस लेवल पे है ना 18,250 के आसपास, इन लेवल्स पे ऑप्शन बाइंग का ट्रेड नहीं बन रहा। क्यों? क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड रेशो आपके फेवर में नहीं है। मिनिमम आपको जो स्टॉप लॉस लगाना होगा वो 150 तक का ही लगाना होगा। तो अगर आप 100 पॉइंट की रिस्क ले सकते हो ऑप्शन के अंदर तो आप definitely at the money call option buy कर सकते हो। इशू ये आएगा क्योंकि अगर समझिए at the money call option आपको अस्सी रुपये में या नब्बे रुपये में या सत्तर रुपये में मिलेगी, तो अगर समझिए आपने 18,250 का कॉल ऑप्शन खरीदा और वो सत्तर अस्सी रुपये में मिल रहा है, तो उसका ब्रेक इवन ही आपका थ्री ट्वेंटी, थ्री टेन के पहले नहीं आएगा। एक्सपायरी तक की मैं बात करूँ जो होल्ड करेगा उनके लिए, तो वो ब्रेक इवन ही आपको 320, 310 के पहले नहीं मिलने वाला। तो इसके लिए ज़्यादा बेहतरीन स्ट्रैटेजी यही रहेगी कि आप पुट ऑप्शन को बेच सकते हैं तो ज़्यादा अच्छा होगा। ऑप्शन बाइंग जिन्हें करनी है, मतलब मैं मोस्टली समझ रहा हूँ जिनको ऑप्शन बाइंग करनी है उनका मार्जिन का इशू होगा, तो जिनको मार्जिन का इशू है उनके लिए एक ट्रेड ऐसा हो सकता है कि थोड़ा सा रिस्की ज़्यादा है। देखिए ऑप्शन बाइंग में भी आप एक लॉट लोगे तो तीन चार हज़ार रुपये का तो मैक्सिमम लॉस होने की प्रोबेबिलिटी होगी ही होगी, क्योंकि एक लॉट का अगर सौ रुपये का प्रीमियम है तो पाँच हज़ार रुपये का लॉस होता है, तो भी तीन चार हज़ार रुपये का तो लॉस आप उसके अंदर ईजिली कैरी करोगे ही करोगे। तो उससे अच्छी एक स्ट्रैटेजी ये बन के आएगी कि अगर आपको ऑप्शन बाइंग ही करनी है तो थोड़ा सा कैपिटल और लगेगा। क्या कर सकते हैं कि 18,200 या 250 का एक पुट बेच दीजिए, जिस भी स्ट्राइक का बेच रहे हो उससे 100 पॉइंट्स नीचे या 50 पॉइंट्स नीचे आप एक पुट ऑप्शन खरीद लीजिए।
उससे क्या होगा कि अगर आपकी जो एक्सपायरी है अठारह हज़ार दो सौ या दो सौ पचास के ऊपर होती है तो आपको एक थोड़ा सा तीन चार हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा और तीन चार हज़ार रुपये का ही आपको लॉस रहेगा। तो वन इस टू वन का रिस्क रिवॉर्ड वाला ये ट्रेड बन सकता है। तो जितना प्रॉफिट उतना ही लॉस के आसपास की स्ट्रैटेजी रहेगी। तो जो भी स्ट्राइक का पुट ऑप्शन बेच रहे हो, एट द मनी अगर बेच रहे हो तो उसके नीचे का एक खरीद लीजिए। ये वाली स्ट्रैटेजी फॉलो करनी कर सकते हो। स्टॉप लॉस ज़रूर लगाइएगा। स्टॉप लॉस क्या होगा, अठारह हज़ार एक सौ सत्तर। इसके नीचे थर्टी मिनट्स की एक कैंडल क्लोज करें, जो भी लॉस हो पाँच सौ, हज़ार, ग्यारह सौ, बारह सौ, जो भी लॉस हो वो लॉस के अंदर आप चाहो तो एग्जिट कर सकते हो। फिर आपको होल्ड नहीं करना है, फिर वो स्ट्रैटेजी के अंदर होल्ड करके कोई मतलब नहीं है, क्योंकि अगर मार्केट ने इनको ट्रैप्स किया है, बियर को ट्रैप किया है, तो अठारह हज़ार दो सौ के नीचे मार्केट सस्टेन ही नहीं होना चाहिए। कल देखते हैं अगर गैप डाउन ओपनिंग मिले, फ्लैट ओपनिंग मिले, अठारह हज़ार दो सौ के आसपास मिले, उस पॉइंट पर अगर स्कैल्पिंग के लिए बाय करना है, एक सपोर्ट फॉर्मेशन आपको करता हुआ देखने को मिले उस पॉइंट पे, तो उस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर आप एक सपोर्ट पे बाइंग करने की कोशिश कर सकते हो। वो सपोर्ट आपका निकल के आएगा 220 के आसपास ही, हाँ अठारह हज़ार दो सौ बीस के आसपास, 200 से 220 के आसपास इस जोन में कहीं ना कहीं अगर आपको एक ट्रेड मिलता है, कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट मार्केट लेते हुए देखने को मिले अठारह हज़ार दो सौ से 220 की जोन में, जैसे आज लिया तो वापस आप एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख सकते हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर सकते हैं। धन्यवाद।